दोस्तों नमस्कार, novel videos में आपका बहुत बहुत एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी घर पर रह कर के कोविड नाइन्टीन के दौर में अच्छे से होंगे और कोविड नाइन्टीन के जो रूल्स हैं उनका आप फॉलो कर रहे होंगे। और इसी तरह मैं आशा करता हूँ घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप सभी का तो मैं सबसे पहले तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि आपने जो पहले की हमारी मॉक टेस्ट सीरीज़ थी, चाहे वो एल आई सी एजेंट को लेकर के मॉक टेस्ट सीरीज़ हो या लाइफ इंश्योरेंस एजेंट को लेकर के मॉक टेस्ट सीरीज़ हो, सभी में जो आपने अपना स्नेह मुझे दिया है उसके लिए मैं बहुत बहुत आपका आभारी हूँ और आपको तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। दोस्तों जो लोग आज हमारी पहली वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पर पहली बार हमारे चैनल पर आए हुए हैं, तो उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ़िलहाल ये जो हमारी मॉक टेस्ट सीरीज़ है वो हमारी ट्रिपल सी EXAM को लेकर के मॉक टेस्ट चलने वाली है और आशा करता हूँ जो ट्रिपल सी के EXAM में स्टूडेंट्स बैठ रहे होंगे या अन्य कोई कंपटीशन में आप COMPUTER का EXAM होने वाला है तो उसमें ये ज़रूर हेल्पफुल साबित होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं पहला वीडियो। आज का हमारा पहला क्वेश्चन COMPUTER GK in Hindi को लेकर के है। पहला क्वेश्चन है ऑर्गेनाइजेशन यानी ओ आर जी जिसको बोलते हैं उसका संबंध किस क्षेत्र से होता है। ओ आर जी अगर लिखा हुआ है तो उसका संबंध किस क्षेत्र से है ये आपको बताना है। तो जी हाँ, और ओ आर जी का फुल फॉर्म अगर हम बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन होता है और, और ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है संगठन। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या रहेगा, संगठन रहेगा। देखिए यहाँ पर ये जो मॉक टेस्ट सीरीज़ है ये वन लाइनर की है, यानी क्वेश्चन और आंसर है, आप इनको याद भी कर सकते हैं या हमारे वीडियो को आप रिवर्स करके देख भी सकते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, निर्वात ट्यूब किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से संबंधित है? निर्वात ट्यूब किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से संबंधित है? तो ये जो निर्वात ट्यूब होती है ये प्रथम पीढ़ी के यानी फर्स्ट जनरेशन जो होती है उससे COMPUTER से संबंधित होती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूचना राजपथ किसे कहते हैं? जी हाँ, सूचना राजपथ यानी कि जो इंफॉर्मेशन होती है वो किस तरह से जाती है, तो ये होता है इंटरनेट को आ, जो है सूचना राजपथ हिंदी में कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि इनमें से किसका प्रयोग करते हुए वेब पेज बनाए जाते हैं। जी हाँ, जो वेब पेज आप इंटरनेट पे पेज खोलते हैं, इनमें से किसका उपयोग करके वो वेब पेज बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर जो होगा वो होगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी इसको इंग्लिश में अगर हम बात करें तो इसको एच टी एम एल, आपने सुना होगा एच टी एम एल कहा जाता है। एच टी एम एल का फुल फॉर्म अगर बात करें तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहा जाता है। तो ये भी क्वेश्चन आपका बन सकता है कि एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद कर लेंगे, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से क्या है कि एक बैकग्राउंड सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से COMPUTER अपने आंतरिक संसाधनों को व्यवस्थित करता है। बैकग्राउंड सॉफ्टवेयर यानी COMPUTER में जो आप कीबोर्ड के ज़रिए से आ, सूचना देते हैं तो वो आंतरिक संसाधनों को व्यवस्थित करते हुए किसके द्वारा वो अपने आपको शो करता है, यानी वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोला जाता है। क्या बोला जाएगा? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक बैकग्राउंड सॉफ्टवेयर होता है जिसकी मदद से COMPUTER अपने आंतरिक संसाधनों को व्यवस्थित करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक आधारभूत टेक्स्ट एडिटिंग यानी विषय वस्तु संपादक प्रोग्राम है और यह सामान्यतः टेक्स्ट फाइल को देखने और संपादित करने में प्रयुक्त होता है, ठीक है। एक आधारभूत टेक्स्ट एडिटिंग प्रोग्राम है यह, जो कि टेक्स्ट फाइल को देखने और संपादित करने में प्रयुक्त होता है। आप इसको देख भी सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं, यानी संपादित कर सकते हैं, ठीक है। तो वो होता है नोटपैड। इनमें से क्या होगा? नोटपैड होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऑपरेटर दो या दो से अधिक शर्त पूरी होने के कारण एक रिकॉर्ड को चुनने का कारण बनता है। ऑपरेटर दो या दो से अधिक, एंड ऑपरेटर, ठीक है, क्या होता है? एंड ऑपरेटर दो या दो से अधिक शर्त पूरी करने के कारण एक रिकॉर्ड को चुनने का कारण बनता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक 16 अंकों वाला कोड है जिसे चीनी अथवा जापानी जैसी अंतर्राष्ट्रीय भाषाओं के लिए पृष्ठ तैयार करने के लिए तैयार किया गया है। 16 अंकों वाला कोड, ठीक है, उसको क्या कहेंगे? यूनिकोड कहा जाता है, ठीक है। यूनिकोड एक 16 अंकों वाला कोड होता है। दूसरी तरह क्वेश्चन अगर हम बात करें तो यूनिकोड निम्न में से है, ठीक है, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यूनिकोड निम्न में से है, तो वहाँ पे 16 अंकों वाला कोड, 3 अंकों वाला कोड, 6 अंकों वाला कोड या इस तरह से ऑप्शन से आपको रखे जा सकते हैं। तो आप क्वेश्चन और आंसर की तरह से अगर याद कर रहे हैं तो कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ध्यान रखिएगा, यूनिकोड एक 16 अंकों वाला कोड है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। COMPUTER जो कि यूज़र के लिए पोर्टेबल तथा कहीं ले जाने में सुविधाजनक होता है। COMPUTER जो कि यूज़र के लिए पोर्टेबल और कहीं ले जाने में सुविधा होते हैं, उनको क्या कहते हैं? उनको लैपटॉप कहा जाता है। ये सभी लोग जानते हैं कि उसको लैपटॉप कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। का उपयोग मतलब निम्न में से किसका उपयोग बड़े जटिल टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को तैयार करने और फॉर्मेट करने के लिए किया जाता है? ठीक है, बड़े जटिल टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को तैयार करने में और फॉर्मेट करने में प्रयोग किया जाता है, उसको कहते हैं वर्ड पैड। जी हाँ, वर्ड पैड जो है आ, सबसे जो जटिल टेक्स्ट होते हैं डॉक्यूमेंट तैयार किए जाते हैं और फॉर्मेट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रोग्राम है जो वेब रिसोर्स के लिए प्रवेश मार्ग प्रदान करते हैं। प्रोग्राम क्या है? जो कौन सा प्रोग्राम है, यहाँ पर ऑप्शन आएगा कौन सा प्रोग्राम है जो वेब रिसोर्स के लिए प्रवेश मार्ग प्रदान करते हैं, तो वो होता है ब्राउज़र। जी हाँ, ब्राउज़र प्रोग्राम है जो वेब रिसोर्स यानी इंटरनेट जो डाटा हम यूज़ करते हैं वो ब्राउजिंग करता है, सर्च होकर के दिखाता है आपको, प्रवेश मार्ग प्रदान करता है, यानी ब्राउज़र के ज़रिए ही आप उसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यानी प्रवेश मार्ग आपके COMPUTER में वो डाटा आ जाता है जो भी आप सर्च करना चाह रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपको ग्राफिक्स बनाने और संपादित करने की अनुमति देता है, मतलब क्या अनुमति देगा आपको ग्राफिक्स बनाने में और संपादित करने की अनुमति देता है, जो कि विंडोज़ 7 के साथ उपलब्ध एक लोकप्रिय कार्यक्रम है, ठीक है। वो कौन सा है? वो होता है पेंट। जी हाँ, पेंट में आप क्या कर सकते हैं, ग्राफिक्स बना सकते हैं और उसको संपादित भी कर सकते हैं, यानी एडिट भी कर सकते हैं आप, ठीक है। विंडोज़ 7 के साथ उपलब्ध एक लोकप्रिय कार्यक्रम है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है, ठीक है, क्या है? COMPUTER एक मौलिक स्तर को कंट्रोल करना एक ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है, ठीक। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या कहलाता है? COMPUTER के एक मौलिक स्तर को कंट्रोल करना होता है। अगला क्वेश्चन का अर्थ है वह डाटा जो कि डेटाबेस में है और वह वास्तविक तथा भरोसेमंद है। का अर्थ है, किसका अर्थ है? वह डाटा जो कि डेटाबेस में है और वास्तविक तथा भरोसेमंद है, उसको डाटा इंटीग्रिटी कहते हैं। क्या कहते हैं? डाटा इंटीग्रिटी कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। का प्रयोग COMPUTER को अनधिकृत पहुंच से बचाता है, यानी कि अनधिकृत प्रयोग यानी जो कि गलत प्रयोग है, इनमें से किसका प्रयोग करेंगे जिससे कि उसको बचाया जा सकता है COMPUTER को, तो फायरवॉल होता है। फायरवॉल का प्रयोग करके COMPUTER को अनधिकृत पहुंच से बचा सकते हैं हम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड का प्रयोग किया जाता है टैब ड्राइव में। टैब ड्राइव में किसका प्रयोग किया जाता है? सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक कंटेनर जैसा है जिसमें आप फाइल्स को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, वो क्या कहा जाता है? फोल्डर कहा जाता है। देखिए एक कंटेनर जैसा है जिसमें आप फाइल्स को स्टोर कर सकते हैं, तो फोल्डर आप न्यू फोल्डर बना सकते हैं, पुराने फोल्डर में स्टोर कर सकते हैं, बट एक उसमें आप चाहे जितनी फाइलें जो हैं स्टोर कर सकते हैं, उसको एक अपना नाम भी दे सकते हैं। ठीक है, तो फोल्डर एक कंटेनर जैसा होता है जिसमें आप फाइल्स को स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक नेटवर्क प्रसारण के दौरान डाटा को सुरक्षित करने का तरीका है, सुरक्षित करने का तरीका क्या है? डेटा को एनक्रिप्ट करना, एनक्रिप्ट करना। ठीक है, एक नेटवर्क प्रसारण के दौरान डाटा को सुरक्षित करने का तरीका क्या है? डाटा को एनक्रिप्ट करना, ये तरीका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, किसकी सहायता से दुनिया के किसी भी दूरस्थ स्थान से COMPUTER में वेब पृष्ठों को ओपन COMPUTER पर देखा जा सकता है? तो वो है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है, डॉट वर्ल्ड वाइड, ठीक है, की सहायता से दुनिया के किसी भी दूरस्थ स्थान से COMPUTER में वेब पृष्ठों को देखा जा सकता है। वर्ल्ड वाइड वेब जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो इसकी सहायता से हम कहीं से भी उन प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स हैं, ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स जो साधारण रूप से प्रयोग की जाने वाले एप्लीकेशन का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो क्या होते हैं? आइकॉन्स कहलाते हैं। आइकॉन्स ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स हैं जो साधारण रूप से प्रयोग किए जाने वाले एप्लीकेशन का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो ये थे हमारे आज के 20 क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको पसंद आएंगे। अगर आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रहे हैं तो दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और जल्द ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।